Hello everyone, welcome to Vedifile. तो आज हम बात करते हैं methods of preparation of ether की, कि ether को किस तरह prepare कर सकता है, उसके बारे हम बात करते हैं. हमने क्या-क्या पढ़ लिया है? हमने general introduction पढ़ा ether का, उसके बाद structure पढ़ी ether की और फिर normanclature की हमने बात करी. आज हम पढ़ने जा रहे हैं preparation method की ether को किस तरह हम prepare कर सकते हैं तो सबसे पहला method पढ़ने जा रहे हैं हम by dehydration of alcohol. अगर हम alcohol का dehydration करा देंगे, तो किस तरह हम ether का preparation करेंगे? उस सीज़ की बात करते हैं. तो अगर हम alcohol का dehydration कराएंगे, तो वहाँ पर क्या होता है? हमें ether का formation होता हुआ दिख जाएगा. जैसे कि मैं बात करूँ, माल लीजे मेरे पास 2 molecule ROH है. बात क्लियर है? मैंने 2 molecule ROH लिया और इसकी reaction अगर मैं concentrate H2SO4 के साथ कराता हूँ, 413 Kelvin temperature. कितने Kelvin temperature पर? 413 Kelvin temperature पर तो मुझे ether form होता हुआ दिखता है और H2O वहाँ से बहार निकल जा है. बात क्लियर है यहां तक क्या बोला मैंने? अगर मैं ROH की reaction concentrate H2SO4 के साथ कराता हूँ, तो मुझे ether form होता हो दिखता है और एक water molecule वहाँ से बहार निकल जाता है. समझ में यह reaction. next point क्या होगा? देखिए. dehydration product of alcohol is ether as well as as alkene. क्या बोला मैंने ध्यान से जुनिये? हमने यह यह ether कब से बनने लगा? बताइए. यह ether temperature dependent बनने लगा. that means controlling of the alcohol is depend on temperature. हम alcohol के साथ किस temperature पर reaction करा रहे हैं? वो depend करता है. अगर आपने temperature ज़्यादा ले रखा है, तो क्या होगा? dehydration होके alken का formation होगा. और अगर आपने temperature कम ले रखा है, तो dehydration होकर ether का formation होगा. बात किया रहा है. जैसे मैं reaction की बात करता हूँ, देखिए. मैंने यह alcohol लिया. क्या है alcohol? CS3, CH2, OH. बिल्कुल यह मैंने alcohol लिया. अब एक बार मैंने इसकी reaction कराई, concentrate H2SO4 के साथ 443 Kelvin temperature पर. किस फिर 443 Kelvin temperature पर. और एक बार मैंने इसकी reaction कराई, concentrate H2SO4 के साथ ही 413 Kelvin temperature पर. यह मैं बोल दू, 413 Kelvin temperature के है. तो मैंने क्या बोला था भी? मैंने बोला था, अगर हाई temperature पर देखिशन करा रहे हो, 443 Kelvin temperature पर देखिशन करा रहे हो, तो आपको alkyne form होती ही दिखेगी. और अगर आपने 413 Kelvin temperature पर करवाया है, तो आपको ether form होता हुआ दिखेगा. बिल्कुल आप यह नीचे ether देख पा रहे हो, तो क्या देखा आपने यहाँ पर? अगर आपने दो molecule किसके लिए है? अलकॉल के लिए है, 443 Kelvin temperature है, तो alkyne बनेगा, और 413 Kelvin temperature है, तो क्या बन जाएगा हमरे पर बता ही है? एथर का formation होता हुआ दिख जाएगा. बात क्लियर है? अब हमें यहाँ किसकी बात करनी है? एथर formation की बात करनी है. तो उसके बारे हम बात करते है, अब हम देखिए. तो एथर formation by dehydration is an example of SN2 reaction. क्या बोला मैंने? जो एथर formation होता है, इसके अंदर, alcohol के अंदर यहाँ पर, वो SN2 reaction का क्या है? एक example है. और SN2 reaction किसके अंदर होती है? हमने क्या बढ़ी थी? 1 degree alcohol के अंदर, which protonated alcohol is the substrate and the second molecule of alcohol is the nucleophile. क्या बोला हमने इसके अंदर? उसको हम एक mechanism से समझते हैं. तो हमें पूरी reaction समझ में आ जाएगी किस तरह हमने एथर का formation किया है? बात क्लिएर है, dehydration से हमने किस तरह एथर का formation किया है? वो बात हमें यहाँ पर समझ में आ जाएगी. तो सबसे पहले मैं ने लिया एक यह एथर. बात क्लिएर है. इस एथर की reaction में है, H plus के साथ कराने जा रहा हूँ. किस के साथ? H plus के साथ कराने जा रहा हूँ. क्यों? क्योंकि मैंने concentrate H2SO4 लिया है. और concentrate H2SO4 क्या है? acid है. तो वो H plus donate करता है. तो मैंने directly यहाँ पर H plus के साथ reaction करा ही. बात चुके हैं और उस oxygen के ओपर positive charge भी present है. तो इसको हम क्या बोलते हैं? एक protonated alcohol बन चुका है. बात क्लिएर है? तो अब इस protonated alcohol पर क्या होगा? दूसरा alcohol आएगा. क्या आएगा? दूसरा alcohol आएगा मेरा CH3, CH2OH. अब वो मेरा nucleophile की तरह behave करेगा. किस की तरह है? अब वो मेरा nucleophile क यहां से बहार निकल जाएगा. और वो positive charge अब की बार oxygen की उपर आ जाएगा. क्यों? क्योंकि वहाँ पर एक H और लगा हुआ है. उस oxygen ने 3 bond बना लिये हैं. बात क्लियर है. तो उस positive को खतम करने के लिए क्लिए क्या होगा? वहाँ से 1 H प्लस बहार निकल जाएगा. और resultant आ यहां पर एक एथर का formation हो चुका है. इसका मतला आपने क्या देखा? यहां पर आपने देखा कि सबसे पहले acid creation जब कराई. तो वहाँ पर OH2 बन चुका था. यहां पर 2 H और positive charge. उसके बाद क्या हुआ? दूसरा alcohol आया. उसने अटेक किया उस carbon पर. जैसे ही carbon पर टेक किया. ए निकलने के पाद oxygen पर जो positive charge बचा. वहां से एक H प्लस बहाँ निकल गया और एक एथर का formation कर दिया है. बात क्लियर है? तो देखा आपने किस तरह एथर का formation हुआ? Thus, this method is suitable for the formation of ether containing 1 degree alkyl group. तो यह किसके लिए सही है? अगर कोई मेरा 1 degree alkyl group है, उस case में हम एथर का formation कर सकते है है, SN2 mechanism से. But, in the case of 2 and 3 degree alcohol, the ether can also be formed and SN1 pathway is followed. क्या बोला? अगर 1 degree alkyl group है, तो SN2 method use में ले सकते हैं, SN2 mechanism use में ले सकते हैं. But, अगर मेरे पास 2 degree या 3 degree alcohol present है, किसी alkyl के उपर 2 degree या 3 degree मेरे पार alkyl group present है, that means 2 CS3 या 3 CS3 present है, तो वहाँ पर SN1 pathway follow होता है, बातलियर है. But, for 2 degree or 3 degree alcohol, elimination competes with substitution reaction strongly and the major product will be the alkyl. क्या बोला? मैंने देखिए, मैंने यहाँ पर यह बात बोली थी, कि अगर केवल 1 degree alkyl group present है, आपके पास किसी alkyl के उपर, तो आपको क्या करना है? आपको SN2 से ether बना देना है, बातलियर है. Second point मैंने यह बोला था, अगर 2 degree और 3 degree alcohol present होते हैं, तो वहाँ पर SN1 pathway follow होता है. कौन सा? SN1 pathway follow होता है. बातलियर है. और अगर आपके पास 2 degree और 3 degree alcohol present होंगे, तो elimination और substitution के 20 में क्या होता है? competition होता है. That means, substitution इतना strongly नहीं होता है. महाँ पर क्या होता है? elimination जादा होता है. और elimination जादा होगा, तो क्या बनेगा elimination से? बताइए, elimination से alkyne का formation होगा. बातलियर है. महाँ पर elimination dominant करता है substitution के ऊपर. बातलियर है. next point देखिए. unsymmetrical ether cannot form by this reaction because it gives a mixture of ether which is not easy to repeat. क्या बोला हमने देखिए? हमने ये बोला है. हम कोई बात करते हैं. ये मेरे पास एक alcohol है. ROH. बातलियर है. इसकी reaction करा रहा हूं है. R-OH से. किस के साथ? R-OH के साथ मैंने इसकी reaction कराई. किस temperature पर कराई? बताइए, concentrate H2SO4 के साथ कराई. मैंने इसकी reaction. बातलियर है. किस के साथ क बाता ही है? वही आपस में reaction करके और R-O-R का formation कर ले. एक possibility ये हो सकती है कि जो हमने R-OH लिया था. वो दो molecule आपस में reaction करके और R-O-R का formation कर ले. एक possibility ये भी थी. कि R-OH और R-OH आपस में reaction कर ले. और क्या product मना देंगे? R-O-R product मना दे. that means यहाँ पर mixture of product form हो सकते हैं. और mixture of product form हो सकते हैं तो हम इस reaction को favorable नहीं मानते हैं कि ये ether बनाने के लिए एक अच्छा method है. बातलियर है. तो unsymmetrical अगर alcohol हमने ले रखे हैं. तो वहाँ पर एक mixture of ether form होता है. जो कि उनको separate करना इतना आसान नहीं होता है. बातलियर है. क्या बोल है. तो आज हम बात करने वाले हैं second method of preparation की कि ether को हम और किस method से prepare कर सकते हैं. तो आज हम पढ़ रहे हैं Williamson synthesis. बहुत important reaction है ether के case के अंदर ये. तो इससे बहुत अच्छे से हमें समझना है. बातलियर है. तो क्या होता है Williamson synthesis? देखिए. अगर अलकाइल हलाइड की reaction sodium या potassium ethoxide की साथ करा दी जाए तो हमें ether का formation होता हुआ दिख जाएगा. बात समझ में ही क्या बोला मैंने? अगर sodium या potassium ethoxide की साथ करा दोगे तो हमें क्या form होता हुआ दिख जाएगा? बात क्लियर हैं या तक. आप दिखिए. सबसे पहले बात कि हम ये जो sodium या potassium ethoxide होंगे इनका formation कैसे करेंगे? सबसे पहले हमें वो सीखना है. तो देखिए कैसा होता है? मैंने लिया दो molecule ROH के मैंने दो molecule ले लिये हैं. बात क्लियर है. इनकी reaction करा ही मैंने किसके साथ? sodium के साथ करा ही. दो sodium atom के साथ करा ही. मैंने इसकी बात क्लियर है. जैसे ही मैं इसकी reaction दो sodium atom के साथ करा हूँगा. तो क्या होगा? बताइए. इसके अंदर जो sodium atom है दोनों वो क्या करेंगे? एक-एक electron lose करेंगे. और कहा तल किसको दे देंगे? दोनो H को दे देंगे. बात क्लियर है? तो आप क्या देख रहे हैं? क्या बना यहाँ पर? दोनों आपस में आके क्या हो चुके हैं? कंबाइन हो चुके हैं. और इसी को हम बोलते हैं sodium alkoxide. डाइट में इस क्या हुआ? दो ROH के molecule थे. उनकी reaction दो sodium atom के साथ करा ही गई. दोनों sodium ने एक-एक electron lose किया और वो electron उन H ने ले लिया है hydrogen ने. जैसे ही दोनों hydrogen ने एक-एक electron लि alkoxide बात किया रहे हैं. हमने sodium alkoxide का formation कर लिया है. और हमने पढ़ा था कि sodium alkoxide की reaction अगर हम alkyl halide के साथ करा दें, तो हमें क्या मिल जाएगा? एथर form होता हुआ दिख जाएगा. बिल्कुल. तो आम नेक्स step में क्या होगा? आप देख पा रहे हैं? यह जो sodium alkoxide है, इनकी reaction हम rx के साथ कराने जा रहे हैं. rx क्या है यहाँ पर बताइए? rx होता है मेरा alkyl halide. x मेरा halide है, r मेरा alkyl part है. तो alkyl halide बोल देंगे इसको हम. तो जो मेरा o- है, वो कहाँ attack करेगा? उस r की उपर attack करेगा और वहाँ से x बहार निकल जाएगा. that means ror का formation हो जाएगा. इसका म sodium या potassium alkyl oxide की reaction alkyl halide के साथ कराते हैं. तो हमें ether form होता हुआ दिखता है. बात clear है? समझ मेरा यह reaction कैसे हुई? next point देखिए. symmetrical and unsymmetrical ether can be obtained by this method. इस method से आप symmetrical ether भी बना सकते हैं और unsymmetrical ether भी बना सकते हैं. बात clear है? यहाँ तक समझ मेरा? it follows sn2 mechanism. यहाँ पर sn2 mechanism follow होती है. कैसे? ज जो एक nucleophile की तरह behave कर रहा था. वो alkyl की उपर क्या करता है? attack करता है, backside attack करता है. इसलिए यह sn2 mechanism follow करता है. बात समझ में यहाँ तक? next देखिए. next क्या होगा? आप मैं कुछ reaction की बात करता हूँ. जिससे हमें समझते हैं कि क्या हमें यह reaction समझ में आई या नहीं आई? देखि CS3, CH2, BR के साथ. बिल्कुल किस के साथ? CS3, CS2, BR के साथ reaction कराने जा रहा हूँ में. तो क्या होगा? जो O मैनस मेरा होता है, उसका arrow आप देख पा रहे हैं, वो कहा attack करेगा? जहां पर BR लगा हुआ है, उस carbon के उपर attack करेगा. और जैसे ही वहाँ पर attack करेगा, तो क्या होता है BR महा से बहार निकल जाता है. तो आप क्या देख पा रहे हैं? क्या वन आपके पास? CS3, CH2O, CH2, CS3 का formation हो चुका है और NA और BR मेरा बहार निकल चुका है. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब जो मेरा sodium ethoxide था. That means, ethoxide अले पार ने किसके उपर attack किया? अलकाइल हलाइड अल पार के उपर attack किया और ether का formation कर दिया है और एक NABR बहार निकल चुका है. बात समझ में आई? तो यह क्या हुआ हमारा? यह हमने Williamson की ही एक और reaction पढ़ ली है. कि किस तरह हम Williamson से ether synthesis करते हैं? बात clear है? एक और reaction देखते हैं. अब की बार मैंने लिया? sodium tertiary butoxide. क्या लिया? sodium tertiary butoxide लिया है. बिल्कुल आप देख पा रहे हैं. तर्शिरी क्या होता है? जिस carbon से मेरा O लगा हुआ है, वही carbon मेरा 3 carbon से जुड़ा हुआ है. इस पार्ट को हम तर्शिरी पार्ट बोलते हैं. तो यह हो गया मेरा sodium tertiary butoxide. बात clear है. इसकी reaction कराने जा रहे हैं. किसके साथ बताइए ethyl bromide के साथ. that means CH3, CH2, BR के साथ reaction कराने जा रहे हैं. तो O माइनस मेरा CH2 पर attack करेगा और जैसे ही CH2 पर attack करेगा तो क्या होगा? एक BR बाहर बाहर निकल जाएगा. तो हमको क्या बनता हुआ दिखेगा? देखिए. आपको यहाँ पर एक carbon जिसे 3 CH3 लगे हुए हैं. उससे O लगा हुआ है और O से आगे CH3 जुड़ा हुआ है. क्या जुड़ा हुआ है? CH3, CH2 जुड़ा हुआ है. उससे बात क्लियर है. और बाहर क्या निकला? बाहर वही NABR बाहर निकल चुका है. तो यह भी हमारे किसकी होई. एक Williamson synthesis से हमने एक एथर का formation कर लिया है. बात समझ में कैसे हुए reaction? Alkyl and aryl ether can be easily prepared by treating sodium phenoxide with an alkyl halide. क्या बोला? मैंने देखिए. अगर आपको alkyl aryl ether form करने है. अब क्या होते है alkyl aryl ether? हमने जब nomenclature क्याता था पड़े थे. यह alkyl aryl ether क्या होते हैं? जिसमें एक aryl part भी हो, एक alkyl part भी हो और वो एक ether हो. तो उसे हम बोल देंगे alkyl aryl ether. बात क्लियर है. क्या बोला हमने? alkyl aryl ether भी इस method से prepare की जा सकते हैं. कैसे? अगर sodium phenoxide की reaction कोई भी alkyl halide के साथ करा दे हम. तो उसका हम preparation कर सकते हैं. जैसे मैं बात करता हूँ. यह मैंने लिया sodium phenoxide. बात क्लियर है. एक benzene ring है. उसके उपर O minus और Na plus लिखा हुआ है. अब इसकी reaction हम किसे साथ करा रहे हैं? methyl bromide के साथ. CS3 BR के साथ कराने जा रहे हैं. बात क्लियर है. तो आप जानते हैं, methyl bromide में carbon की उपर partially positive charge होता है, bromine की उपर partially negative charge होता ह है. अब sodium phenoxide में जो oxygen है, वो attack कहां करेगा? carbon के उपर और वहां से BR बहार निकल जाएगा. तो आपने क्या देखा? क्या backside attack हुआ है? बिलकुल CS3 पे PCS attack हुआ है. और क्या ही SN2 attack होगा? इसे हम SN2 attack ही बोलते हैं. बात क्लियर है? तो जैसा ही PCS attack हुआ हुआ, वहां से BR बहार कल चुके हैं. बात समझ में आई, तो हमने किसका formation कर लिया है? अलकाइल, एराइल, इथर का formation कर लिया है. बात समझ में आई, किस तर हमने इसका किया? अब मैं next point बोलता हूँ, कि एनिसोल cannot be prepared by treating Bromobenzene with sodium methoxide. क्या बोला मैंने? अगर हम Bromobenzene की reaction sodium methoxide के साथ करा दें, तो उ उस केस में हमें अनिजोल नहीं मिलेगा. जैसे में reaction की बात करूँ, यह है मेरा Bromobenzene. बात क्लियर है, इसकी reaction कराने जा रहा हूँ, मैं sodium methoxide के साथ. यह है मेरा sodium methoxide. इसके साथ अगर मैं Bromobenzene की reaction करा हूँगा, तो क्या मुझे अनिजोल मिल जाएगा? नहीं. इस केस के O- इस Bromine को बाहर नहीं निकाल सकता. क्यों नहीं निकाल सकता बताईए? क्या reason होगा? Because alkyl halides are much less reactive towards nucleophilic substitution reaction. क्या बोला मैंने? जो मेरे aryl halide होते हैं, जो मेरे aryl halide होते हैं, वो less reactive होते हैं nucleophilic substitution के उपर. That means, वो bond easily नहीं तूट पाता है. बात तियर है, समझ में आया? इसलिए, अगर आपको एनिजोल formation करना है, तो क्या लेना पड़ेगा? हमें वहापर sodium phenoxide लेना पड़ेगा और उसके साथ methyl bromide लेना पड़ेगा या फिर मैं बोल दू, bromomethane लेना पड़ेगा. बात तियर है, सम तो उस case में कोई reaction नहीं होती है, मतलब वहाँ पर एनिजोल का formation नहीं होता है. और उसका reason भी हमने पड़ लिया है, क्योंकि जो मेरे aryl halide होते हैं, जैसे bromobenzene है, वो क्या होते हैं? वो less reactive होते हैं, nucleophilic substitution के against बात तियर है. समझ में आया, कैसे हुआ ये? अब मैं बात करता ह हूँ कि अगर हमें किसी alkyl halide की या फिर किसी ether के अच्छी yield चाहिए, उस case में हमें क्या-क्या लेना पड़ेगा? देखिए, for better yield, alkyl halide should be one degree and alcoxide should be secondary और tertiary. क्या बोला मैंने देखिए, हमने ये बोला है, अगर आपको product की अच्छी yield चाहिए, that means बहुत जादा amount में product बन आना है, तो आपको alkyl halide तो one degree लेना पड़ेगा और alcoxide क्या लेना पड़ेगा? चाहिए, वो secondary हो या tertiary हो, वो दोनों हमारे पास चल जाएंगे. अब ऐसा क्यों? सबसे पहले बात आई, sir, इसी case में इतना अच्छा product क्यों मिलेगा? देखिए, अब भी हमने बात की थी, कि Williamson के अंदर हमने देखा SN2 attack होता है, that means backside attack होता है, तो अगर alkyl halide हम लेंगे, क्या बोला हमने? अगर one degree alkyl halide हम लेंगे, तो one degree में क्या होता है? बताईए, एक कारबन से उपर क्या लगा होता है? येवल एक ही CS3 लगा होता है, बाकी दो hydrogen होते हैं, तो महा से attack करने के ल oxide secondary और tertiary लेना पड़ता है, बात लिए है, जैसे मैं reaction की बात करूँ, तो वही मैं reaction वापस लेता हूँ, देखिए, अभी हमने पढ़ी थी है, sodium tertiary butoxide मैं यहाँ पर लिया है, बात लिए है, इसके reaction हम किसके साथ कराएंगे, बताईए, वही, bromo ethane मैं बोल सकता हूँ, या फि क्या form होगा, देखिए, एक carbon जिसे 3 CS3 लगे हुए है, O, CS3, CS2, CS3, यह बन जाएगा मेरे पास क्या, एक ether का formation हो जाएगा, और एक NABR बाहर निकल जाएगा, बात समझ में आई, तो आपने क्या देखा यहाँ पर, कि मेरे पास जो alkyl halide था, वो तो 1 degree लिया था मैंने, और जो मैंने मेरा alkyl halide लिया था, वो कैसा लिया था, tertiary लिया था, तो यहाँ पर जो yield बनेगी ether की, वो बहुत जादा yield होगी, बात समझ में आई, कैसे erection होई, अब next देखिए, अब मैं क्या करता हूँ, मैंने alkyl halide कौन सा लिया है, tertiary alkyl halide लिया है, मैंने, that means, आप देख करने जा रहा हूँ, sodium ethoxide के साथ, sodium ethoxide क्या होता है, बताइए, sodium ethoxide क्या होता है, यह होता है, मेरा sodium ethoxide, CH3, CH2, O-na+, इसके साथ मैं reaction करने जा रहा हूँ, आप बताइए, क्या product बनेगा मुझे, बताइए, इसके अंदर no reaction, कोई भी product नहीं बनेगा, क्योंकि हमने क्या बोल क्योंकि यहाँ पर crowding बहुत जादा है, इसके अंदर, यहाँ पर आटेक नहीं हो पाएगा, तो यहाँ पर कोई भी reaction नहीं होगी, that means, substitution नहीं होगा, बत अगर मैं, अगर मैं दूसरे case की बात करूँ, हमने क्या बोला था, अगर 2 degree या 3 degree alcohol halide आप लेते हो, तो उस case के अंद substitution ना होके, elimination हो जाएगा, और जैसे ही यहाँ पर elimination होगा, आप क्या बोलोगे, एक alkene का formation हो जाएगा, CS3, C, CS3 और उस carbon से double bond CS2 जोड़ा हुआ है, that means, क्या form हो है यहाँ पर, एक alkene form हो चुका है, जबकि substitution यहाँ पर नहीं हुआ था, वहाँ पर no reaction थी, बात समझ में ही, कैसे हुआ, हमने क्या बोला, अगर आपके पास tertiary alkyl halide है, क्या बोला मैंने, tertiary alkyl halide है, अगर आपके पास, तो वहाँ पर substitution नहीं होगा, वहाँ पर केवल और केवल elimination ही होगा, अब इसका reason क्या है सर, ऐसा क्यों बोला, आपने की substitution नहीं होगा, उसमें, तो reason क्या होगा, 2 degree and 3 degree alkyl halides readily undergo E2 elimination in the presence of strong base to form alkyne, and tendency of alkyl halide to undergo elimination is 3 degree, is greater than 2 degree and greater than 1 degree, क्या बोला मैंने, अगर 2 degree or 3 degree alkyl halide है, तो महाँ पर elimination ज्यादा होता है, substitution कम होता है, और अगर elimination ज्यादा होगा, महाँ पर तो alkyne का formation होगा, और इसकी reactivity क्या होती है, 3 degree दे रखा है, तो सब से ज्यादा alkyne मनेगा, फिर 2 degree और 1 degree दे रखा है, तो महाँ पर substitution ही हो जाएगा, बात क्लियर है, तो ये बात थी हमारे किसकी, Williamson direction के, जिसके अंदर हमने, बहुत सारे point देखे, SN2 के बारे में पड़ा, अच्छी yield के लिए हमने बात करी, कि 1 degree alkyl hyalide होगा, और 2 degree या 3 degree हमारे पास ethoxides होगे, या फिर alkoxide होगे, तो उस case में yield भी अच्छी होगी, और सारे direction हमने यहाँ पर cover गी, बात क्लियर है, I hope आपको ये समझ माया होगा, thank you.